Welcome to English Baba channel. Class 9 civics chapter number 3 है electoral politics. आज हम करेंगे इसके एनसीईआरटी सॉल्यूशन और question answer. तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो। I hope children आपने वीडियो को लाइक कर दिया है और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दो सो that आपको हमारे सारे अपडेट्स मिलते रहें। क्वेश्चन नंबर 1 देखिए, एमसीक्यू की फॉर्म में है। Which of the following statement about the reasons for conducting elections are false? ये पूछ रहा है कि आपको चार स्टेटमेंट दिए गए हैं, इन चारों में से कौन सा स्टेटमेंट ऐसा है जो गलत है। तो जो गलत स्टेटमेंट है वो है ये वाला C, elections enable people to evaluate the performance of the judiciary. अब यार जुडिशरी एक अलग डिपार्टमेंट है, इलेक्शन एक अलग चीज है। ये कह रहा है कि इलेक्शन से ये पता चल जाता है कि जुडिशरी यानी अदालती और न्याय व्यवस्था जो है वो कैसी है। तो ये चीज तो बिल्कुल गलत है ना, क्योंकि वोटिंग एक अलग चीज है और अदालत कोर्ट कचहरी एक अलग चीज है। Next, which of these is not a good reason to say that Indian elections are democratic? Children, हम सबको पता है कि इंडिया एक डेमोक्रेटिक कंट्री है, ठीक है, और डेमोक्रेटिक कंट्री तो है ही है, यहाँ पे हर चीज बहुत फेयर होती है, यहाँ के इलेक्शंस भी फेयर हैं। तो ये कह रहा है कि कौन सा एक ऐसा रीजन नहीं है कि यहाँ के इलेक्शंस डेमोक्रेटिक हैं, तो ये वाला रीजन है। India has the largest number of voters in the world. ये नहीं कहा जा सकता कि यहाँ पे सबसे ज्यादा वोटर्स हैं इसलिए यहाँ पे डेमोक्रेटिक इलेक्शंस हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट है चिल्ड्रन मैच द कॉलम। एक तरफ आपको ये दिया गया है, दूसरी तरफ ये ऑप्शंस दिए गए हैं, अब आपको मैच करना है। तो सीधे इसका आंसर देखते हैं। तो पहली तरफ दिया गया है it is necessary to keep the voters list up to the data, up to date. जो आपने देखा होगा हर साल एक वोटर लिस्ट आती होगी आपके मोहल्ले में, तो वो क्यों आती है? Because some people may have moved away from the area where they have voted last. हो सकता है आज तुम हरियाणा में रह रहे हो, ठीक है, या कहीं और रह रहे हो, अब अगले साल तुम्हारी जॉब कहीं और लग गई, तुम्हारे पापा का ट्रांसफर कहीं और हो गया, तो पिछले साल तो उन्होंने यहाँ पे वोट दिया था, लेकिन अब हो सकता है कि वो यहाँ पे वोट ना दे पाए, इसलिए वोटर्स लिस्ट का क्या अप टू डेट रखना बहुत जरूरी है। Next, some constituencies are reserved for SCs and STs so that कुछ कॉन्स्टिट्यूएंसीज रिजर्व होती हैं एससी कैंडिडेट के लिए और एसटी कैंडिडेट के लिए। क्यों? There is a fair representation of all sections of our society. कहीं ऐसा ना हो कि सारी जो बड़े-बड़े जो पद हैं वो केवल हाई कास्ट के लोग ले जाएं, ठीक है। तो एससीज को और एसटीज को पावर बन, पावरफुल बनाने के लिए थोड़ा उनको भी रिजर्वेशन दिया जाता है। Everyone has one and only one vote so that, ठीक है, अब चाहे सलमान खान वोट दे या कोई आम नागरिक वोट दे, सबके वोट, हर कोई पर्सन एक ही वोट दे सकता है और एक वोट की वैल्यू 1 है। क्यों? Everyone has an equal opportunity to elect their representative, चाहे रिक्शे वाला हो या कोई बॉलीवुड सेलिब्रिटी हो, सबके पास बराबर अपॉर्चुनिटी है और यही ब्यूटी है इंडिया की।
Party in power is not allowed to use government vehicle. आपने देखा होगा जब कोड ऑफ कंडक्ट लग जाता है, आचार संहिता लग जाती है, तो जो पार्टी पावर में है वो भी गवर्नमेंट का व्हीकल नहीं यूज कर सकती। क्यों? All candidate must have a fair chance of competing in elections. जितनी भी पार्टी हैं, जितनी भी कैंडिडेट हैं, सबको बराबर मौका मिलना चाहिए। ये नहीं है कि जो रूलिंग पार्टी है बस वो ही जीतेगी। Next, list all the different election related activity mentioned in the chapter and arrange them in time sequence. इस क्वेश्चन को समझाने के लिए सपोज करो मैं आपके सामने यहाँ लिख दूं ए, यहाँ लिख दूं जेड, यहाँ लिख दूं बी, फिर लिख दूं सी और फिर लिख दूं के। तो मैं कहूँ इसको ऑर्डर में लगाओ, तो सबसे पहले क्या आता है? सबसे पहले ए आता है, इसके बाद क्या आता है? बी आता है, इसके बाद क्या आता है? सी आता है। ऐसे ही ये कुछ काम दे दिए। अब ये कह रहा है कि इनको ना एक ऑर्डर में लगाओ, तो ऑर्डर में लगाने के लिए हम क्या करेंगे? सबसे पहले हम क्या, हमें क्या करना होता है? मेकिंग अ वोटर्स लिस्ट। देखो इसमें कहाँ है मेकिंग अ वोटर लिस्ट, ठीक है। Number two, announcing election schedule. देखो कहाँ है इसमें मेक अनाउंसिंग इलेक्शन शेड्यूल। तो सबसे पहले वोटर लिस्ट बनेगी, फिर इलेक्शन लिस्ट शेड्यूल होगा, फिर रिलीजिंग इलेक्शन मैनिफेस्टो होगा, फिर इलेक्शन कैंपेन होगा, फिर फाइलिंग नॉमिनेशन का फाइल होगा, पर्चा भरा जाना जैसे कहते हैं, कास्टिंग ऑफ वोट डालेंगे, ऑर्डरिंग ऑफ रिपोल होगा, काउंटिंग ऑफ वोट की काउंटिंग होगी और फाइनली कौन जीता ये डिक्लेयर हो जाएगा। Next question, Surekha is an office is an officer in charge of ensuring free and fair election. Children, जैसे आपके स्कूल में जब एग्जाम होते हैं तो आपके स्कूल में एक एग्जामिनेशन इंचार्ज होता है और जब भी आप एग्जाम देते हो तो इन्विजिलेटर होता है जो ये देखता है या देखती है मैडम या सर कि भाई कोई बच्चा चीटिंग तो नहीं कर रहा, सब कुछ फेयर हो रहा है या नहीं। ऐसे ही जब इलेक्शंस होते हैं तो इलेक्शन कमीशन क्या करता है, इलेक्शन ऑफिसर्स को अपॉइंट करता है, जिनका काम क्या है, जिनका काम है ये देखना कि भाई इलेक्शन फेयर तरीके से हो रहे हैं, सही तरीके से तो नहीं हो रहे। तो describe what she should focus for each of the following stages of election. तो ये आपको तीन पॉइंट दे दिए गए हैं। इन तीन पॉइंट्स में आपको ये बताना है कि उसको क्या-क्या बातों का ध्यान रखना चाहिए, इलेक्शन कैंपेन में कौन सी बात ध्यान रखनी चाहिए, पोलिंग डे में कौन सी बात ध्यान रखनी चाहिए और काउंटिंग डे में। तो इसको हम एक-एक करके देखेंगे। सबसे पहले इलेक्शन कैंपेन क्या होता है चिल्ड्रन, आपने देखा होगा जब इलेक्शन आ रहे होते हैं तो हर पार्टी अपनी पार्टी की तारीफ करती हुई, है ना, आपने टीवी वगैरह में भी देखा होगा, अपनी गली मोहल्ले में भी देखा होगा, प्रचार प्रसार करती है। तो इलेक्शन जो ऑफिसर है उसका काम क्या होना चाहिए इलेक्शन कैंपेन में? चेक लॉ एंड ऑर्डर, ये चेक करना कि भाई लॉ एंड ऑर्डर फॉलो हो रहा है कि नहीं हो रहा। Number two, to ensure no promotion on the grounds of religion, caste और सेक्स, और ये देखना कि कहीं कोई इस बेसिस पे तो प्रमोशन नहीं कर रहा जिसमें रिलीजन को हथियार बनाया जा रहा है, कास्ट को हथियार बनाया जा रहा है, या किसी को मेल या फीमेल के बेस पे, ठीक है।
दूसरा है इन्होंने पोलिंग डे पे उस ऑफिसर की क्या-क्या ड्यूटी होनी चाहिए। तो पोलिंग डे पे वो क्या इंश्योर करेगी, check the voter list. Children अगर आपने कभी देखा हो या आप अपने पेरेंट्स से पूछेंगे तो वोटर लिस्ट में नाम होना जरूरी है, तभी आप वोट दे सकते हो। चेक ऑन वोटर्स आईडी, आपकी वोटर आईडी होना जरूरी है जो वहाँ चेक करते हैं। और क्या, ensure free and fair election. Election कैसा होना करवाएगी वो, सो, अ, जो ऑफिसर है बिल्कुल फेयर और फ्री। काउंटिंग डे, जिस दिन इलेक्शन वोट हो गए, अब वोट की काउंटिंग होनी है, तो keep a fair counting practice. उस दिन ऑफिसर्स का काम क्या है कि जो काउंटिंग प्रोसेस है वो बिल्कुल सही हो, वो गलत ना हो। तो अगर मैं इस पूरे क्वेश्चन को सम अप करूँ तो इलेक्शन कैंपेन में क्या होगा, ये दो चीज मैंने अभी बता दी, check law and order, polling, polling day में ये तीन चीजें और काउंटिंग डे में ये चीजें होंगी। अब चिल्ड्रन इस क्वेश्चन को, आपको क्वेश्चन बहुत बड़ा सा और अजीब सा लगेगा, लेकिन क्वेश्चन बहुत ईजी है, टेबल से समझ लो। क्वेश्चन कह रहा है कि भाई, अ, यूएस के अंदर ना तरह-तरह की कम्युनिटीज हैं, ठीक है, और जैसे ब्लैक्स की है, हिस्पैनिक की है, वाइट्स की है, यहाँ पे ये नंबर लिखा हुआ है, ठीक है भाई, इनकी वाइट्स की पॉपुलेशन 70 है, इनकी केवल 13 है और इनकी केवल 13 है। तो क्वेश्चन ये पूछ रहा है, would you suggest a system of reservation in the US Congress, if yes why and for which. क्या आपको लगता है कि यूएस में रिजर्वेशन मिलना चाहिए ब्लैक्स लोगों को और हिस्पैनिक को? तो आंसर है यस, बिल्कुल मिलना चाहिए। अब तुम कहोगे कि सर क्यों, फेयर क्यों नहीं, इनको क्यों मिलना चाहिए? क्योंकि ये बहुत कम तादाद में है, इनकी पॉपुलेशन बहुत ही कम है। अगर इनको आज सरकार रिजर्व नहीं करेगी, रिजर्वेशन नहीं देगी, तो हो सकता है कल को जो वाइट्स लोग हैं इनको खत्म कर दें, इनको मार दें, इनको धमकी दें, है ना। तो आंसर कैसे लिखोगे, बस एक वर्ड में आंसर लिख दोगे, yes the system of reservation should be present in US. बिल्कुल यूएस कांग्रेस में रिजर्वेशन मिलना चाहिए for Hispanics, Hispanics and blacks because they are minority, क्योंकि वो माइनॉरिटी में है, माइनॉरिटी मतलब कम संख्या में है। Next question children, question number 7 थोड़ा अलग तरीके का है, इसके चार पार्ट हैं A B C D. Question को समझने की कोशिश करो। Can we draw the following conclusion from the information given in this chapter, give two facts. अब इन्होंने दो बातें, कुछ बातें लिख रखी हैं, जैसे अलग-अलग पॉइंट्स लिख रखे हैं। आपको ये बातें बतानी है ये सही है या नहीं सही, और आपको ना दो रीजन देने हैं, दो फैक्ट देने हैं। तो पहला समझते हैं, election commission of India does not have enough power to conduct free and fair election. ये कह रहा है इलेक्शन कमीशन जो है इंडिया का, उसके पास इतनी पावर नहीं है कि वो फ्री और फेयर इलेक्शन करवा सके। तो यार ये वाली बात तो बिल्कुल गलत कह रहा है भाई, इंडिया के अंदर जो इलेक्शन कमीशन है उसके अंदर फुल पावर है, ठीक है।
फ्री एंड फेयर इलेक्शन कराने की। तो आंसर कैसे दिखेंगे भाई, हम इस बात से अग्री नहीं करती। No, the given conclusion is not right. ये जो बात दी गई है ये सही नहीं है। क्यों? Election commission has the power to punish whoever violates rules. भाई इलेक्शन कमीशन के पास इंडिया में इतनी पावर है कि जो भी रूल को तोड़ेगा उसको पनिश कर सकती है। दूसरा, election commission does not work under government, और इलेक्शन कमीशन एक डिफरेंट बॉडी है, वो किसी के भी नीचे काम नहीं करती गवर्नमेंट के, तो उस पर कोई दबाव नहीं है। अब दूसरी बात देखते हैं, there is a high level of popular participation in the elections in our country. ये कह रहा है इंडिया के अंदर, हमारे कंट्री में बहुत हाई लेवल पर पॉपुलर पार्टिसिपेशन हो रहा। तो ये वाली बात बिल्कुल सही है भाई। एक तो इंडिया की पॉपुलेशन ज्यादा है, ए देखो, yes the given conclusions can be drawn because voters have increased a lot in few years. पहले बहुत सारे लोग वोट नहीं देने नहीं जाते थे, अरे क्या करेंगे, अरे कुछ भाई फायदा नहीं, अरे ये नहीं होगा, लेकिन अब लोग अवेयर हो गए हैं, लोग वोट देने जाने लगे हैं। Number two, there has been an increase in people's participation in election related activities. इन दिनों लोग, पहले लोग पॉलिटिक्स में उतना इंटरेस्ट नहीं लेते थे, यंग, यंगस्टर्स जो थे वो इंटरेस्ट नहीं लेते थे, लेकिन आज की डेट में आप देखोगे जो यंग लोग हैं वो भी इसमें आ रहे हैं। चिल्ड्रन, अभी तक इस वीडियो को एक लाइक नहीं किया ना, तो यार आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगा, प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। अगर आपको मेरी मेहनत अच्छी लग रही है, जिस तरह से मैं बिल्कुल ईजी वे में आपके लिए क्वेश्चंस लेके आया हूँ, आंसर्स लेके आया हूँ, तो यार एक लाइक कर देना। मैं तीन तक काउंट करूंगा चिल्ड्रन, प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। One two three. I hope children आपने वीडियो को लाइक कर दिया है, चैनल को सब्सक्राइब कर दिया है। Thank you guys. अब तीसरा पॉइंट क्या है इसमें? तीसरा पॉइंट है it is very easy for the party in power to win an election. ये कह रहा है जो पार्टी पावर में है वो ही इलेक्शन जीतेगी। भैया ऐसा नहीं है इंडिया के अंदर। इंडिया में अगर आपने यहाँ पे ये लो, आप इमेजेस से समझो सबसे पहले, इंडिया में अगर आप यूपी की मैं बात करूं तो यूपी में पहले पार्टी थी समाजवादी पार्टी की, लेकिन अब नहीं है, हट गई इनकी पार्टी, अब बीजेपी की पार्टी है। आगे चल के हो सकता है किसी और की पार्टी आ जाए। तो ये जरूरी नहीं है कि जो रूलिंग पार्टी होगी, जो पावर में होगी, वही सत्ता में आएगी। No, it is not the right conclusion because the ruling party in one election might lose the power in other power in next. हो सकता है जो पार्टी इस टाइम पावर में हो, अगले इलेक्शन आते आते अपनी पावर खो दे, कोई और पार्टी आ जाए। Number two, even after election campaign candidates lose. और कई बार ये भी देखा गया कि हर पार्टी बढ़ चढ़ के, बढ़ चढ़कर क्या करती है, अपना कैंपेन करती है और फिर भी वो हार जाती है। और इसका एक लास्ट पॉइंट और था, क्वेश्चन और है इसमें, many reforms are needed to make our elections completely fair. Reforms का मतलब अभी भी बहुत सारे सुधार की जरूरत है, इंप्रूवमेंट की जरूरत है हमारे इलेक्शन में। तो गाइस ये वाली बात बिल्कुल सच है।
अभी भी हम देखते हैं कि कोई शराब बंटवा रहा है, कोई पैसे दे रहा है, है ना। Yes, the conclusion is fair, ये वाली बात सही है। इससे क्या-क्या फायदा होगा? Reforms will make it easier for small parties to fight an election. अब जो छोटी पार्टी होती है, जिनके पास उतना पैसा नहीं है, जिनका इतना बजट नहीं है, वो बेचारी हारती रहती है या उनको धमकी दे दी जाती है, ठीक है। तो अगर ऐसा होगा, कुछ सुधार आएँगे, तो जो छोटी पार्टीज हैं उनको भी मौका मिलेगा इलेक्शन लड़ने का। To stop candidates facing criminal charges from running an election. और ऐसे कैंडिडेट्स जो क्या, क्या कर रहे हैं, जिन पे कोई केस चल रहा है, जिन्होंने कोई क्राइम किया है, उनको भी रोक देना चाहिए। आप बताओ, अगर मैं आपसे पूछूं, जो क्रिमिनल हैं, जिन्होंने कोई क्राइम किया है, क्या उनको कभी लीडर बनना चाहिए, नेता बनना चाहिए? क्या उनको इलेक्शन अलाउ करना चाहिए? बिल्कुल नहीं, ठीक है, नो। क्वेश्चन को ध्यान से समझिए। Chinnappa was convicted of torturing his wife for dowry. Chinnappa एक ऐसा इंसान है, यहाँ देखो, जो अपनी वाइफ को परेशान करता है, मारता पीटता है, किसके लिए? दहेज के लिए, कि अपने घर से पैसा ला, फ्रिज ला, गाड़ी ला, बंगला ला, ठीक है। दूसरी तरफ एक और पर्सन है, Satbir was held guilty of practising untouchability. Satbir एक ऐसा पर्सन है जो इंडिया में रहते हुए भी अनटचेबिलिटी को फॉलो कर रहा है। अनटचेबिलिटी मतलब बहुत पुराने टाइम में चलता था ये सिस्टम, छुआछूत वाला, कि जो हाई कास्ट के लोग थे लो कास्ट के लोगों से छुलना भी पसंद नहीं करते थे। तो अब ये कह रहा है कि ये दो केस आपके सामने हैं। The court did not allow either of them to contest election. अब कोर्ट ने ना तो इस आदमी को इलेक्शन लड़ने की परमिशन दी और ना इस आदमी को दी जो अनटचेबिलिटी। अब बताओ कोर्ट ने सही किया या गलत किया? भाई बिल्कुल सही किया। जो आदमी आज की डेट में अपनी वाइफ से लड़ रहा है, उससे दहेज मांग रहा है, कल को लीडर बनने के बाद तो और बड़े-बड़े क्राइम करेगा, है ना। ऐसे ही जो आदमी आज की डेट में, अ, अनटचेबिलिटी फॉलो कर रहा है फिर तो और कुछ करेगा। तो ये बिल्कुल सही बात है। ये पूछ रहा है does this decision go against the principle, क्या ये डिसीजन कोर्ट का डेमोक्रेसी के अगेंस्ट है? बिल्कुल अगेंस्ट नहीं है भाई, ये तो बिल्कुल सही है। No, this decision does not go against the principle of democratic, क्योंकि डेमोक्रेसी में चाहे छोटा है बड़ा हो, अमीर हो गरीब हो, काला हो गोरा हो, सबके बराबर अधिकार, अधिकार हैं। Because they both committed a crime and criminals are not allowed to contest election, क्योंकि इन दोनों ने ही क्राइम किया है और क्रिमिनल्स को हमारी सरकार अलाउ नहीं करती इलेक्शन लड़ने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब देखो ये क्वेश्चन भी थोड़ा अलग तरह का है। Here are some reports of electro electoral malpractices from different parts of the world. ये बता रहा है अलग-अलग इंडिया, वर्ल्ड के अलग-अलग जगहों पे कुछ मेल प्रैक्टिस मतलब कुछ घोटालेबाजी हुई है इलेक्शंस में, ठीक है। Is there anything these countries can learn from India, क्या कुछ ऐसा है जो ये कंट्री इंडिया से सीख सकें? तो अब देखो पहला एग्जाम्पल क्या दिया है, Uh, during an election in Nigeria, the officer in charge of the counting votes deliberately increased the votes of one candidate and declared them the elect. अब भाई वोट काउंटिंग चल रही है, ऑफिसर ने क्या किया, जानबूझ के इसके वोट जो इसको मिलने थे वो इसमें काउंट कर दिए, जिसकी वजह से दूसरी पार्टी जिसको हारना था वो जीत गई। The court later found that more than 5 lakhs vote cast for one candidate were counted in favour of other. और जब बाद में जांच बैठी तो देखा गया कि 5 लाख वोट इसने इधर से इधर कर दिए इस ऑफिसर ने। तो अब इंडिया से ये कंट्री क्या सीख सकता है? On the vote counting day the represent of representative of each party should be present. भाई जैसे मान के चलो वोट की काउंटिंग हो रही है, ठीक है, ये डब्बे हैं, इनमें वोट्स पड़े हुए हैं या ईवीएम मशीन है, तो जो रिप्रेजेंटेटिव लोग हैं ना हर पार्टी के, वो वहाँ प्रेजेंट होने चाहिए ताकि कोई भी गड़बड़ झड़बड़ ना हो। Nigeria should follow this rule like India. Next देखो, Just before the elections in Fiji, a pamphlet was distributed warning voters that vote a vote for former Prime Minister Mahendra Chaudhary will lead to a bloodshed. Voting से पहले करके रात को डराने के लिए एक पैम्फलेट छपवा दी गई कि जो भी पुराने प्राइम मिनिस्टर को फेवर में वोट करेगा भाई साहब उसको कत्लेआम कर दिया जाएगा, खून कर दिया जाएगा, और मतलब धमकी दी गई। This was a threat to voters of Indian origin. जो लोग वहां इंडिया के जो लोग रहते थे उनके लिए ये थ्रेट है। अब इन लोगों को क्या ऐसा करना चाहिए और वहां पे ये लोग क्या सक-, सीख सकते हैं? Election commission should set up an inquiry committee. जो वहां की इलेक्शन कमीशन हो उसको एक इंक्वायरी कमेटी बिठानी चाहिए। The guilty must be punished, और जो भी इस षड्यंत्र के पीछे थे जिन्होंने वो पैम्फलेट छपवाए उनको पनिश, पनिश करना चाहिए। In the US each state has its own method of voting. ठीक है भाई, यूएस के अंदर जो अलग-अलग स्टेट्स हैं, अलग-अलग स्टेट में अलग-अलग तरह से वोटिंग होती है, प्रोसीजर भी अलग-अलग होता है। Authorities in the state of Florida took many controversial decisions that favored Mister Bush. ये बताते हैं कि जब अमेरिका के प्रेसिडेंट बने थे बुश, उस टाइम पे 2000 में कुछ ऐसे डिसीजंस लिए अथॉरिटी ने जो इनके फेवर में थे। तो अब बताओ ये चीज सही है या गलत है, इनको इंडिया से क्या सीखना चाहिए? The US should have one election commission. India में क्या है, पूरी एक ही इलेक्शन कमीशन है। यहाँ पे यूएस में क्या था, यहाँ अलग थी, यहाँ अलग थी, यहाँ अलग थी। Who can make rules for states for election. ठीक है, अगर एक होगी तो पूरा जो रूल्स बनेंगे वो एक जैसे बनेंगे। चिल्ड्रन, इस लास्ट क्वेश्चन का आंसर आप मुझे दोगे कमेंट सेक्शन में, देखूंगा कितने बच्चे राइट आंसर देंगे। Criminal should be allowed to contest election. क्या जो क्रिमिनल लोग हैं, जिन लोगों ने क्राइम किया हुआ है, क्या उनको अलाउ होना चाहिए इलेक्शन लड़ना? अगर अलाउ होना चाहिए, अगर आप कहते हो यस तो आप यस ले सकते हो, अगर आप कहते हो नो, क्या है आपके हिसाब से राइट आंसर? आप चाहो, देखूंगा कितने बच्चे राइट आंसर देंगे मुझे कमेंट में। आप चाहो तो अपने आंसर में ए या बी लिख देना, मैं समझ जाऊंगा। सो I hope मेरा ये छोटा सा वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा। प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अब हम मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.